कि जहने नमस्कार दोस्तों मैं विराड़ चौजरी श्वाद करता हूं आपके अपने यूटूब चैनल कमांड ओकेड में में दोस्तों आज के वीडियो स्पेस लिए अपना है आर्पी अपकों स्टेबल बढ़ती आर्पी बढ़ती दो हजार तेबीस पर कि काफी सारे बच्चे इस बढ़ती का इंतिजार कर रहे हैं मैंने एक दिर पहले भी बताया इसके पिछे रीजन यह है कि इसमें क्या होता कि जो हाइट का क्राइटेरिया है वो कम है हाइट का क्राइटेरिया इसमें 165 सेंटीमेटर ही है बाकी सेसे जीडी और दिल्ली पुलिस में 170 सेंटीमेटर है तो इसकी बजाए इसमें क्या है कि हाइट का क्राइटेरिया थोड़ा सा कम है तो बहुत सारे बच्चे जिनके हाइट मानके चलिए एक गुन सितर रहे एक 2018 में और आज आगया 2023 यनि 5 साल से वेकेंशी डिले चल रही है और लगबक 6 या 7 साल से आर्पिएप में कोई भी बढ़ती नहीं हुई है तो काफी बड़े अनुमानित लगाई जा रहे है कि आर्पिएप पदों की जो बढ़ती है यह 19 अज़ार से भी प्लस पदों पर यह बढ़ती होगी द्यान पर आपको बता दूं कि इसमें दोनों हैं कॉंस्टेबल और एसाई दोनों की बढ़ती होगी आर्पिएप में ठीक तीन साल की छूट मिली थी क्या इसमें भी एज में छूट मिलेगी देखिए हो सकता है कि आर्पिएप की बढ़ती में आपको एज में छूट देखने को मिल जाए उसके पीछे रीजन यह है कि यह बढ़ती 2018 के बाद में हुई ही नहीं मतलब 2016 की लाइस्ट इसकी बढ़ती प्रिशन आउट होगी तब ही पता से लेगा अब इसके बारे में जैसे आर्पिप की पोड़ल पर तो कोई भी ओफिशल नोटीस नहीं है जो भी नोटीस है वो आपको मैं बता दू यह न्यूज पेपर के माध्यम से बाहर आ रहे हैं यह निन्यूज में किसी भी बोड़ द्वारा वजब भी कुछ बोला जाता है तो वो चीजे बाहर आए तो उसके अनुसार बताया जा रहा कि यह वेकेंसी 2023 में ही होगी और लग बख 19,000 कुद पदों पर ही वेकेंसी होगी ही होगी तो आप सब के लिए बहुत अच्छी बात है जिन बच्चों की हाइट का मैं इस पेसली उनके लिए बहुत अच्छी वेकेंसी है तो आप इसका इंतजार कर सकते हैं बहुत आप करिए इसकी तयारी क्योंकि यह भरती हो सकता है कि आपको अक्टूबर के महीने से पहले पहले देखने को मिल जाए इसकी नोटिफिकेशन ठीक है क्योंकि आर्पेफ में इसके बारे में काफी विवाद चल रहे हैं और काफी तर्चाएं चल दीएगी यह बढ़ती होने वाली यह बढ़ती होने वाली लाट जै हिंद जै भारत